हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे Smrita English academy पे। तो आज मैं इंग्लिश नहीं पढ़ाने वाली हूँ। आज है 14 सितंबर हिंदी दिवस। तो आज मैं हिंदी दिवस के बारे में आपको कुछ बताने वाली हूँ जो कि हमारी मातृभाषा है। तो चलिए फिर जानते हैं।
इस वीडियो में हम जानेंगे राष्ट्रीय दिवस और अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब और क्यों मनाया जाता है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ ताकि सबसे पहले कोई भी वीडियो आए तो वो आप तक ज़रूर पहुँचे। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो कि हमारी मातृभाषा है, हिंदी दिवस हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा के द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा, राजभाषा का दर्जा मिला, इसीलिए 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, भारतीय संविधान में 22 भाषाएँ हैं जिसमें हिंदी और अंग्रेजी भी शामिल है, लेकिन किसी भी भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं मिला है, सिर्फ हमारे हिंदी को ही राष्ट्रभाषा कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस। अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस हर साल 10 जनवरी को मनाया जाता है। यह दिवस हिंदी के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है, क्योंकि भारत के अलावा भी बहुत से देशों में हिंदी बोली जाती है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you for watching.